विचार बेकार का हमारे दिमाग में घुसे तो उससे लड़ने के लिए कोई एक antivirus है क्या आपके पास? कोई कोई एक, कोई विचार जो विकृति पैदा करे, कोई एक दृश्य जो आप में हलचल पैदा करे, कोई घटना जो आपको पूरा झिझोड़ दे, कोई भी एक चीज ऐसी जो आपके पूरे समाधान को ले उड़े, आप, आप, आप लड़खड़ा जाएं, आपका विवेक ही हिल जाए, ऐसे में कोई कोई एक ऐसा antivirus, और भैया वो सॉफ्टवेयर कहीं और नहीं मिलेगा, वो सत्संग में मिल जाएगा। यहां से उसे अप, अपलोड करा लेना, और यहां से यहां से वो सॉफ्टवेयर ले लेना, वो कहीं और नहीं मिलेगा, वो यहीं से मिलेगी सामर्थ्य कि अंतःकरण कैसा बनाए। हम तो बढ़िया जीवन चाहते हैं, अच्छा बढ़िया सुंदर प्रभावी आकर्षक जीवन हो, अच्छा व्यक्तित्व हो, इसकी होड़ लगी है आजकल कि एक अच्छी पर्सनैलिटी बना लें अपनी, एक अच्छे बन जाएं, हम अच्छे दिखें। तो अच्छे दिखने के लिए, अच्छे बनने के लिए पहले अंतःकरण का निर्माण करना। तो जीवन प्रबंधन के लिए लाइफ मैनेजमेंट के ऊपर मैं कुछ कह रहा हूं, तो उसमें है अंतःकरण का निर्माण, योग्य अंतःकरण। और आगे थोड़ा सा बढ़ें तो निर्मल अंतःकरण, और भी थोड़ा ऊंचा जाएं तो दिव्य अंतःकरण। एक ऐसा अंतःकरण जिसकी पूरी स्वच्छता हाथ लग गई तो फिर साधना फलीभूत होंगी आपकी, फिर फिर बात ही कुछ और है। मन चंगा तो फिर कठौती में गंगा, फिर गंगा आपके सामने है। गंगा तो एक तत्व का नाम है, गंगा वो तत्व है जिसमें अमरत्व है, अमर, अमरत, अमरता है, तो वो फिर आपके आसपास ही है। इसलिए जीवन प्रबंधन की चर्चा में एक अच्छे अंतःकरण का निर्माण कीजिए। अपने प्रति सजग रहकर देखिए कि ये मन है और मन विचारों का नाम है, तो कैसे विचार मेरे पास आए, कैसे संकल्प मेरे पास आए, मेरे पास वृत्तियां कैसी हों, मेरे निर्णय कैसे हों, और मैं किस तरह से समर्पित रहूं चैतन्य के प्रति, जड़ के प्रति नहीं, जड़ के प्रति नहीं। मैं कितना चैतन्य रहूं, मुझ में कितनी चैतन्यता रहे, मुझ में कितने सद्गुणों का नित्य विकास हो, मैं गुणों के विकास के प्रति कितना सजग हूं। उदारता, सरलता, विनम्रता, प्रासादिकता, पूज्यता, सहजता, दूसरों के दोष निवारण, किसी के सद्गुणों की प्रशंसा, किसी की उन्नति देखकर मुझ में असूया तो नहीं पैदा होती, ईर्ष्या तो पैदा नहीं होती। और एक कोई महात्मा pravachan कर रहे थे और pravachan करते करते उनके मुंह से एक ऐसी बात निकल गई और वो मैं आज तक पकड़े बैठा हूं उस बात को। वो पता नहीं मुझे उनकी बात क्यों याद आ जाती है। वो pravachan में ऐसा कह रहे थे किसी को, भक्तों को सुना रहे थे कि हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं, वो ये कह रहे थे कि हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं कि हम अपने अभाव के कारण नहीं, हम अपने अभाव से दुखी नहीं हैं। हम में से कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जो दूसरों की संपन्नता से दुखी हैं।
यानी हम कोई अपने अभाव से दुखी है ऐसा नहीं है। कुछ कुछ वेदनाएं इसलिए भी हैं कि उनकी तरक्की कैसे हो गई, अब वो शीर्षस्थ कैसे हो गए, वो शिखरस्थ कैसे बन गए। तो अब बताओ ऐसे अज्ञान से कौन लड़े, इस अज्ञान से कैसे निपटे? तो सद्गुणों का विकास अपने भीतर हो, गुणों के प्रति एक जागृति रहे कि गुणों का ह्रास तो नहीं हो गया मुझ में, मुझ में सद्गुण वृद्धि है ना, मुझ में सद्गुणों का नित्य नित्य संचय और विकास है कि नहीं, मेरे, मेरे गुणों के जो अंकुर हैं वो कौपल बने, वो, वो अंकुरित हुए कि नहीं, वो पुष्पित हुए कि नहीं, उनमें फूल लगे कि नहीं, उनमें फल आया कि नहीं, कि कोई गुण जगा और वहीं खो गया। बंजर भूमि, भूमि अगर बंजर हो तो गुणों का विकास नहीं होगा। इसे नित्य स्वाध्याय करें, सत्संग करें, सदग्रंथों का अध्ययन करें, संभव हो सके तो संतों के निकट जाएं, संभव हो, प्राय कठिन है संतों का रोज मिलना, पर अगर संभव हो सके कहीं संत मिल जाएं अच्छे, विचारवान, प्रज्ञावान, ऐसे संत जिन्होंने अपने पूरे अंतःकरण को निर्मल कर रखा है, जैसे जिनमें कहीं कोई भेद नहीं रहता, जो ऐसे सत्पुरुष हैं, तत्ववेत्ता, श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ सत्पुरुष, श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ सत्पुरुषों का अगर संग मिले तो गुणों का विकास होता है। वैराग्य, विचार, विद्या, सत्कर्म और प्रेम की जागृति होती है, कुछ अच्छा करने का मन होता है। इसलिए नित्य स्वाध्याय करें, सत्संग करें, सदग्रंथों का अध्ययन करें, अच्छा पढ़ें। पहला एक युग था पढ़ने का युग था, अब पढ़ना छूट गया है। तो मेरा कहने का आशय यह है कि एक योग्य, समर्थ और दिव्य अंतःकरण अपना बनाएं, फिर आप देखेंगे कि आपका वर्तमान अच्छा हो गया है। फिर वर्तमान के प्रति एक चौकन्नापन आप में आएगा और इसे अच्छा करना चाहेंगे। विस्परिंग नहीं करोगे, फिर काना फूंसी नहीं करोगे। काना फूंसी करोगे तो अच्छी करोगे। कुछ लोग वातावरण बनाते हैं अच्छा, कुछ बिगाड़ते हैं। कोई दो चार पांच लोग कहना शुरू कर दें सब बेकार है, सब बेकार है, तो फिर सब बेकार ही हो जाता है। कोई दो चार पांच लोग अच्छा वातावरण बनाए कि भाई सब अच्छा है, अच्छा है। इतनी निंदा क्यों करें हम अपने देश की, अपने युग की, अपनी संस्कृति की, अपने जीवन की? हम इतना निंदनीय है क्या जितनी आज निंदा की जा रही है कि सब बेकार हो गया, बिगड़ गया हमारा, अब कुछ बचने वाला नहीं है। तो दो चार पांच ऐसे दस पचास सिर फिरे अगर कहते रहे कि बस अब हम खतरे में हैं, हम बहुत खतरे में हैं। सच मानिए, एक बहुत विनम्रता के साथ बात कह रहा हूं कि कम से कम हमारा धर्म तो खतरे में नहीं है, और कोई चीज खतरे में हो।